बात मेंवी ने आपने एख निया आपने यीरा कहलों कर दिया जो कि अज मेरे पास ये ख्लाा सिक हंपआस वू मेंवी ख्लासिक है घंड़ा जो उसके बाद इस तरह बोक्स उपर में MiBi branding mention किया गया है नीचे में product का photo दिया गया है Color classic wireless earphone dip unpowerful bass fast charging made in India backset का अगर मैं बात करूँ तो कुछ key highlights mention किया गया है इस earphone के बारे में HD stereo sound उसके साथ splash proof है and ओ जो भी है मैं आपको आगे में बताऊंगा AMEMC mic लगा है आपका call quality है crystal clear रहेगा नीचे में उसका pricing mention किया गया है true999 नहीं दोस्तों यह आपको 999 में मिल जाएगा flip card में flash sale चल रहे हैं आप उदर से purchase कर सकते हैं और मैं अगर बात करूँ मीवी का जो यह earphone है मीवी का जितने सारे products जो unboxing कर चुका हूँ तो पूरा fully made in India रहते है and manufactured in India रहते है एक Indian brand इतना सब कुछ हम लोग के लिए कर रहे है तो हम लोग के जरूँ इसको support करने चाहिए तो फटा बट से अभी box open करते हैं तो यह हो कि आप box open इस बार थोड़ा मीवी बड़ा box दिया है तो उपर में आपको देखने को मिल जाता है एक मीवी का crew welcome to the crew member push the limit इसको रखते साइड में उसके बाद आपको देखने को मिल जाता है एक WhatsApp के थुरू आप warranty claim कर सकते है इस earphone को तो और एक user manual मिल जाता है जिसको आपको जरूरत नहीं है बस earphone तो ही तो है Bluetooth connect करने से ही चलेगा फिर भी आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको पढ़ सकते है इलाश्ट को हम लोग को product जो है मीवी का wireless earphone इसको तो हम लोग open करेंगे फिर भी हम लोग देखने हैं इधर आपको दिया एक ठो टाइप C देना चाहिए मैं भी micro USB cable क्यों देता है क्योंकि अभी जितने सारे smartphone brand से सब type C पे switch करने है तो अगर आप किदर भी जाते हैं तो आपको दो-दो wear लेके घुमना पड़ता है तो type C switch करना चाहिए ठीक है product अगर मैं pricing के हिसाफ से बात करूं तो चलता है तो और आप कोई देखने को मिल जाता है माइन छोड़ा छोड़ा year tips जो की आप लगा सकते हैं आप कई तर medium size लगा इधर कई small and big size मिल जाता है मैं तो कभी change नहीं करता हूँ फिट भी अगर आपको कई घूम हो जाता है तो आप इसको change कर सकते हैं तो अभी इसको open करते हैं मीवी कोला क्लासिक तो क्लासिक इसका नाम क्यों दिया गये मैं आपको बता दूँगा आगे तो fully classic made जैसे लग रहा है क्योंकि भूत ही light weight है मैं मीवी कोला 2 यूज किया था इसका थोड़ा थोड़ा मैं कोई heavy लगाता लेकिन यह fully light weight है अगर मैं weight का बात करूँ तो 29 gram का यह आ जाता है fully classic type का लग रहा है क्योंकि इसका जो आपका earbuds है अगर मैं बात को इसका प्लास्टिक दिया गया है fully plastic तो made है लेकिन इसका जो cable है flat cable तो huge किया गया उसके जो rubber finishing है बहुत ही अच्छा finishing test दिया है जो कि pricing की सबसे मैं अगर मैं बात करूँ तो इतना कम price में इतना अच्छा quality के साथ इतना अच्छा design कोई provide नहीं करता तो अभी बात करते है physical overview का physical overview का देखते हैं तो आपको मीवी का क्लासिक है right side में आपको देखने को मिल जाता है power on up button volume rocker देखने को मिल जाता है mic जो आप call pick कर सकते हैं LED light मिल जाता है जो अगर आप इसको on करते हैं तो blue और red में blink करेगा आपको इधर देखने को मिल जाता है USB port जिसमें आप charge कर सकते हैं मीवी का आपको वेयर दिया है अगर आप यह तो बोल्ड है कि fast charging तो fast charging के लिए आपको fast charger implement अगर आप खुद अपना phone charger से charger करते हैं चार्ज करते हैं इसको तो आपको यह fast charging होगा अगर आप नॉर्मल 5 volt 0.5 ampere का कुछ charger लगाते हैं जैसे keypad phone का वगर charger तो आपका यह charging speed नहीं होगा तो यह तो मैं बाता दिया क्या क्या इसमें दिया गया USB port तो बता दिया उसके बाद अगर मैं बात करो इसका जो मीवी का जो एयरबर्स का डिजाइन इस बार चेंज किया देख सकते हैं आप इबर्स का डिजाइन इस बार अच्छा ठोड़ा चेंज किया क्योंकि इस बार आपको प्रीमियम टैप के एर वडस देखने को मिल जा रहा है जैसे लिखा है ऊपर मैं मीवी तो मीवी कोलर में तो लिखा था लेकिन इस बार ठोड़ा डिजाइन वाइज थोड़ा बहुत ही चेंज दिया प्रीमियम टाइप का लूग लग रहा है उसके साथ मैगनेटिक इसमें है अगर आपको कहीं पर जाते हैं तो भार में अगर आप एयरफोन पिक करते हैं तो आप अगर आप इसको एयरफोन ठीक से लगा नहीं सकते हैं या फिर लॉक नहीं हो रहा आपका एयरफोन तो आप इसको आराम से लॉक कर सकते हैं तो यह आपको जस्ट एक यह मैगनेट टाइप का है अगर आप इसको रखते हैं तो आप आप आटमेटिक के लॉक हो जाता है तो तो प्लास्टिक तो दिया है लेकिन इसका जो टाइप तो प्रेस करते हैं तो इतना इतना मतलब इसका रेस्पॉंस नहीं था लेकिन इसका को लाकिन बुटन है बहुत अच्छा रेस्पॉंस है neckband अगर आप long time भी use करते हैं तो आपको कुछ problem नहींगा comfortable का अगर मैं बात करूँ design and build का तुम्हें बदा दिया design wise तो बहुत ही अच्छा है अगर आप कहीं पर भी लगा के जाते है इसका color wise blue आ जाता है white आ जाता है उसके बाद आपका red आ जाता है आपको यू लंबा केबूल दिया गया अपको सब मतलब जो कभी कोई-कोई छोटा लगता है उनका जो केबूल में जो व्यार दिये ता बहुत ही छोटा लगता है लेकिन यह तो बहुत ही लंबा है आपको अच्छा से fit हो जाएगा उसके साथ है जो केबूल यह फ्लाट केबूल दिया गया है तो फ्लाट केबूल होने से क्या होता है आपको advantages no tangle free रहता है बहुत ही जल्दी इसका tangle नहीं होगा तो केबूल वाइस तो बहुत ही अच्छा है मतलब अब अगर आप इसको rugged यूज भी करते हैं माइक में आपको crystal clear sound देखने को मिल जाएगा इधर आपको bluetooth range जो है 10 meter तक है आप इसको लगा सकते हैं और इसमें extract of features यह IPX 5 rating देखने को मिल जाता है gym अगर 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 आप use करते हैं तो minor अगर अगर आप रेंड में भी अगर जाते हैं तो 10 minutes अगर आप चार्ज करते हैं तो आपको इधर 10 hours का आपके देखने को मिल जाएगा अभी फटाफट से इसको प्यार करते हैं अपना फोन के साथ करता हूं हां दोस्तों यह प्यार हो चुका है में भी कोला क्लासिक कनेक्टेड तो इधर आपको बेटरी कितना देख देते हैं ठीक इसमें नहीं दिखा रहे हैं मेरे हैं मैं फोन में तो अभी एक music प्ले करते हैं उसके बाद मैं आपको बता दूंग इसका मुल्टि फंक्शनल बटन कैसे काम करता है तो यह अन हो गया music अब कुछ भी सॉंग एक रेंडम लगाते हैं फिर देखते हैं इसका काम कैसे करता है क्योंकि अगर आप इस मॉल्टि फंक्शनल बटन को नहीं जानते होंगे तो आपको अच्छा नहीं लगए अच्छा सी य हो चुका है music on हो चुका है अभी मैं आपको बता देता हूं इसका मल्टि फंक्शनल का बटन कैसे काम करता है वह मैं आपको बता देता हूं तो भी ठीक है अभी इसमें जो राइट साइड में आपको देखने को मिलता है plus button and minus button अगर आप इसको plus button एक बर क्लिक करेंगे तो यह volume high होगा और low होगा अगर आप minus button एक बर क्लिक करेंगे तो यह volume low होगा तो अगर आप इसको plus button को प्रेस करके and hold करके रखेंगे तो यह next music को चला जाएगा जैसे देख सकते next music में रहा गया minus button को अगर आप hold करके रखेंगे तो यह previous music को चल जाएगा तो इसे ही कुछ इस को प्रेस करके थोड़ा hold करके रखते हैं तो यह आपका Google Assistant on हो जाएगा एक ही बार में आपको इदर Google Assistant on हो जाएगा तो इसमें और एक्टों फीचर है dual pairing mode तो अगर आप single dual pairing mode दो फोन एक ही बार आप इदर connect कर सकते हैं या फिर laptop और फोन एक ही साथ आप इदर connect कर सकते हैं तो मैं gaming भी कुछ टेस्ट किया तो इसमें latency में कुछ issue मेरे को देखने को नहीं मिला बहुत ही अच्छा है minor latency देखने को मिलेगा PUBG वेगरा में नहीं तो बहुत एक comfortable है आप इसको अच्छे से यूज कर सकते हैं conclusion part का अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों यह बहुत ही अच्छे यूज फोन है तो इंप्रेशन में में कुछ इसमें कम ही देखने को नहीं मिला sound test मैं आपको बता नहीं सकता हूँ कि एक ठो speaker होता तो मैं आपको दिखा देता इसका output में record नहीं कर पाऊंगा तो इसलिए मैं आपको नहीं बता है फिर भी अच्छा है मैं खुद यूज किया हूँ कॉल में कुछ पिक किया इसमें कॉल quality में कुछ issue नहीं है बहुत ही अच्छा है loudness ठीक है बास अगर मैं बात करूं थोड़ा crispy type का लगता है ज्यादा है भी नहीं है कि standard type का बास इसमें दिया है full charge 45 minutes फ कुछ query रहेगा तो नीचे में comment करेंगे मैं आपको जड़ो से reply करूंगा तो बाई बाई दस्तों